हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे राजस्थान पुलिस के आज 7 नवंबर का सेकंड पारी का जो 3 से 5 बजे तक का जो पेपर हुआ उसकी आंसर की के बारे में। तो चलिए बिना किसी देरी के हम फटाफट अंदाज में इसके आंसर क्वेश्चन आंसर देखते हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस उपन्यास के लिए मनु भंडारी को 18वां व्यास सम्मान प्राप्त हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, कहानी यह भी के लिए। अब देखते हैं क्वेश्चन। देखिए जो रीजनिंग के क्वेश्चन है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में हल कराने वाला हूं। उससे पहले हम फटाफट अंदाज में कंप्यूटर और राजस्थान जीके के क्वेश्चन आंसर और महिला और बाल अपराध से संबंधित क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, नया एमएस वर्ड डॉक्यूमेंट खोलने के लिए शॉर्टकट क्या है? तो कंट्रोल प्लस एन दबाने से एमएस वर्ड में नया डॉक्यूमेंट खुल जाता है। तो इसका तीसरे का सही उत्तर ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प कंप्यूटर के लिए इनपुट डिवाइस का एक उदाहरण नहीं है? तो देखिए प्लोटर, ये इनपुट डिवाइस का उदाहरण नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव का हम इसको हल करेंगे तो इसका सही उत्तर आ जाएगा ऑप्शन डी 11, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 6 देखते हैं, एशियाई खेल 2018 में पुरुषों की फील्ड हॉकी में स्वर्ण पदक किस देश ने जीता था? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन बी भारत ने जीता था। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की, सत्रिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो सत्रिया जो नृत्य है ये असम राज्य से संबंधित है, यानी जो सातवां क्वेश्चन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की, किसके कारण फलों का स्वाद मीठा होता है? जो फल होते हैं वो किसके कारण मीठे होते हैं? तो इसका जो सही उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, फ्रुक्टोज के कारण इसका जो स्वाद है वो मीठा होता है, option B right answer. Question number 9, POCSO अधिनियम के धारा 6 के तहत कोई भी यौन उत्पीड़न करता है तो उसे न्यूनतम कितने वर्षों का कारावास से दंडित किया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी 10 वर्ष। क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं, राजस्थान के उदयपुर संभाग में जिलों की संख्या कितनी है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, राजस्थान के उदयपुर संभाग में 6 जिले आते हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11, गुजरात राजगृह के किस दिशा में है? तो देखिए राजगृह पड़ता है बिहार में और गुजरात तो हम देखते हैं ये जो दिशा है ये पड़ती है उत्तर पश्चिम दिशा, यानी सॉरी हाँ उत्तर पश्चिम, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 11वें का राइट हो जाएगा ऑप्शन सी दक्षिण पश्चिम। अब बात करते हैं क्वेश्चन 12, मीराबाई किस सदी की कवयित्री थी? तो ये मीराबाई 16वीं सदी की कवयित्री थी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की, ऑपरेटिंग सिस्टम का कोर, ये ऑपरेटिंग सिस्टम के अन्य सभी भागों को मूलभूत सेवाएं प्रदान करता है। तो ड्राइवर ये ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। एक सफ़ेद दीवार पर कंप्यूटर छवि प्रदर्शित की गई, इसके लिए किस आउटपुट डिवाइस का उपयोग किया जा रहा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, डेटा प्रोजेक्टर। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्न विकल्पों में से असंगत को चुनना है। तो ये देखिए ये तीनों जो है कंप्यूटर हार्डवेयर है और फर्मवेयर ये कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, बर्नार्डिन एवरिस्ट को किस पुस्तक के लिए मेन बुकर पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया गया? तो इसका सही जो उत्तर है ऑप्शन ए, गर्ल वुमेन और अदर, ये इसका राइट आंसर है। देखिए दो लोगों को ये संयुक्त रूप से पहली बार दिया गया है, लेकिन इसमें बर्नार्डिन एवरिस्टो के बारे में ही पूछा गया है, तो इसके लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। इसमें कुछ अभ्यर्थी कंफ्यूज हो गए और उन्होंने बी राइट कर दिया है, तो जबकि सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन, ग्रैंड स्लैम खिताब जीतने वाले पहले भारतीय का नाम बताइए। तो ग्रैंड स्लैम जीतने वाले पहले भारतीय व्यक्ति है महेश भूपति, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, प्रकाश वर्ष की एक इकाई यूनिट होती है, यानी जो प्रकाश वर्ष है वो किसका मात्रक है, उससे क्या पता चलता है? तो ये दूरी का मात्रक है वैसे, जिससे हमें जो खगोलीय पिंड होते हैं उनकी दूरी का पता चलता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखते हैं, हवा महल का डिजाइन निम्नलिखित में से किसके द्वारा तैयार किया गया था? तो जो हवा महल है उसका डिजाइन ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, लाल चंद उस्ता के द्वारा हवा महल का डिजाइन तैयार किया गया था। अब बात कर रहे हैं हम क्वेश्चन नंबर इक्कीस, निम्नलिखित में से किस वर्ष में दर्रा वन्यजीव अभ्यारण्य को राष्ट्रीय अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था? तो देखिए ये क्वेश्चन जरूर थोड़ा डाउटफुल वाला है। इसमें दो हज़ार छह में राजस्थान सरकार के द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया था, लेकिन भारत सरकार ने दो हज़ार बारह में इसको वन्यजीव अभ्यारण्य का दर्जा दिया था। तो जबकि अब इसमें दो हज़ार बारह ऑप्शन में नहीं आ रहा है, तो इसके हिसाब से ऑप्शन छः सही होता है, लेकिन इस पे आपत्ति लगाई जा सकती है, ये डाउटफुल वाला क्वेश्चन है। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की, राजस्थान को कितने क्षेत्रों में विभाजित किया गया? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन ए सात क्षेत्रों में, यानी सात भागों में, सात संभागों में बांटा गया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं, राजस्थान के प्रसिद्ध गायक कौन है? तो देखिए इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मोमे खां, ये राजस्थान के प्रसिद्ध गायक है। अब आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस, इंटरनेट पर कोई उत्पाद खरीदने या बेचने में सहायक तकनीक या सेवा क्या कहलाती है? तो देखिए जो ई कॉमर्स जो व्यापारिक लेन देन या उत्पाद खरीदने से संबंधित होता है उसको ई कॉमर्स कहते हैं। तो 25 में सही हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं, कौन एक आउटपुट डिवाइस नहीं है, यानी आउटपुट डिवाइस नहीं है, तो इसमें कंप्यूटर स्पीकर है, माइक्रोफोन, एलसीडी ये आउटपुट है, जबकि प्लोटर ये नहीं है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, कौन सी विशेषता फीचर कंप्यूटर के माउस से संबंधित है? पॉइंटिंग डिवाइस, यानी जिसमें कर्सर लगा होता है। आ, ये देखिए, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं, अलेक्जेंडर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, 326 ईसा पूर्व अलेक्जेंडर ने भारत पर आक्रमण किया था, option C right. Question number 29, Bharat सरकार के नियमों के अनुसार रक्षा प्रमुख किस उम्र तक सेवा में रह सकते हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, बासठ वर्ष तक, option C right. Question number 30, Maharashtra में एक लोकप्रिय संगीत शैली और एक पारंपरिक गीत नृत्य का सम्मिलित रूप होता है, उसको कहते हैं लावणी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 31 देखते हैं, किस शासक ने जहांगीर महल का निर्माण करवाया था? तो देखिए जहांगीर महल का निर्माण हुआ था, ये जहांगीर महल का निर्माण जो है कि अकबर के समय कराया गया था अबुल फजल के द्वारा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B. Question number thirty two देखते हैं, निम्न में से किन पहाड़ियों पर राजस्थान का पहला रोपवे बनाया गया? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी, सुंधा पहाड़ियाँ जो कि जालोर में हैं, वहाँ पर राज्य का पहला रोपवे बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 33, जनवरी 2019 में राजस्थान की वर्तमान विधानसभा में गुलाब चंद कटारिया को अस्थायी रूप से प्रोटेम स्पीकर की शपथ किसके द्वारा दिलाई गई? देखिए जो प्रोटेम स्पीकर का पद होता है उसको शपथ दिलाता है राज्यपाल, तो हमारे उस समय राज्यपाल थे कल्याण सिंह, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, 33 में ऑप्शन राइट हो जाएगा 3 इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 34 देखते हैं, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने राजस्थानी क्ले का उपयोग करके कारों के लिए एक कैटेलिटिक कन्वर्टर का विकास किया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन सी आईआईटी जोधपुर। 34 का right answer option C IIT Jodhpur. Question number 36 देखते हैं, विषम को चिन्हित कीजिए, यानी जो अलग है उसको देखते हैं। देखिए सफारी, इंटरनेट एक्सप्लोरर और क्रोम, ये तीनों ही इंटरनेट ब्राउजर है, और ऑफिस तीन सौ पैंसठ ये एक सॉफ्टवेयर है, तो ये अलग है। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B. Question number 37 देखते हैं, देखते हैं कौन सा शब्द या व्यंजन या परिवर्णी शब्द कंप्यूटर प्रिंटर से संबंधित नहीं है। देखिए टोनर होता है, कार्ट्रिज होती है, फ्लैट पैनल होता है, स्पूलर, ये प्रिंटर से संबंधित नहीं है, यानी जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अब देखते हैं थर्टी नाइन, भारत में मध्य पाषाण युग के अवशेष कहाँ पाए गए थे? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा, इसके जो अवशेष पाए गए थे ओडिशा, कर्नाटक, राजस्थान में भी पाए गए थे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तुंगभद्रा घाटी में इसके अवशेष पाए गए थे। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, भारत में ओलंपिक भवन किस स्थान पर स्थित है? तो भारत में जो ओलंपिक भवन है ऑप्शन बी राइट है, नई दिल्ली में ओलंपिक भवन स्थित है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं, वेश्यावृत्ति के लिए बच्चों को बेचना किस अपराध धारा के तहत आता है? तो ये अपराध है ये और ये है ऑप्शन डी धारा तीन सौ बहत्तर के तहत एक अपराध की श्रेणी में आता है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू, किस वर्ष आवा का युद्ध हुआ था? तो ये अठारह सत्तावन की क्रांति के दौरान हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अठारह सौ सत्तावन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं, मूल रूप से मांड महोत्सव के रूप में जाना जाता है। तो जो जो जोधपुर का मारवाड़ महोत्सव है उसे मांड महोत्सव के रूप में भी जानते हैं। तो फोर्टी थ्री में राइट आंसर होगा option A. Question number forty four, जून दो हज़ार बाईस बीस तक राजस्थान विधानसभा में उदयलाल आंजना किस विभाग में मंत्री है? तो उदयलाल आंजना सहकारिता मंत्री है। तो इसका राइट आंसर है option A. Question number forty five देखते हैं, किस शहर में राव छत्रसाल द्वारा केशवराय केशवराय पाटन में केशवराव का मंदिर निर्मित किया गया था? तो किस शहर में केशवराय जो पाटन है वो केशवराव का जो मंदिर है वो बनाया गया? तो इसका सही उत्तर है किस शहर में, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बूंदी। अब देखते हैं, अब आगे के क्वेश्चन हम अभी देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए, जो रीजनिंग के क्वेश्चन है, रीजनिंग के क्वेश्चन हम इस वीडियो नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे या इसी को हल करने के बाद देखेंगे। फटाफट अंदाज में हम कंप्यूटर, राजस्थान जीके और महिला बाल अपराध से संबंधित क्वेश्चन देख रहे हैं। आज का ये हमारा वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हो इसलिए हम फटाफट वीडियो देखते हैं। उस विकल्प का चयन कीजिए कीजिए जो जिस प्रकार पहला और दूसरा संबंधित है उसी प्रकार संबंधित हो। जैसे भोपाल मध्य प्रदेश की राजधानी है तो पणजी गोवा की राजधानी है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी गोवा। तो दोस्तों अभी हमने देखे इसके 47 क्वेश्चन देखे, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं हो इसलिए नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के क्वेश्चन डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद और फटाफट अंदाज में हम नेक्स्ट वीडियो में भी क्वेश्चन आंसर देखने वाले हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you again, thank you.